नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नई वीडियो पे आपके अपने चैनल Royal Electric Gyan में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं MCB DP का कनेक्शन किस प्रकार से किया जाता है। दोस्तों MCB DP का कनेक्शन करने में बहुत सारे लोग गलत कर देते हैं और MCB DP का कनेक्शन गलत करने की वजह से आपका MCB DP trip नहीं करेगा। अगर हमारा MCB DP trip नहीं करेगा तो फिर हमें कोई फायदा ही नहीं होगा MCB DP लगा करके, हमें खर्चा भी लग जाता है, पैसे भी ज़्यादा लगते हैं MCB लगाने में, और हमारा MCB DP trip भी नहीं करेगा तो फिर हमें MCB लगाने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में क्लियर करने वाला हूं कि MCB DP का वायरिंग कनेक्शन किस प्रकार से किया जाता है। और दोस्तों जितने ब्रांड का आप MCB DP लगाते हैं सबका कनेक्शन अलग अलग तरीके से होता है। होता है तो सेम ही, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा कुछ ना कुछ चेंजिंग होता है। और उसका क्या सिंबल है, किस चीज को आप देख करके आप सही कनेक्शन कर सकते हैं ताकि आपका भी MCB DP trip करेगा, ये सारा कुछ इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इलेक्ट्रिक से जुड़ी हर तरीके की वीडियो और जानकारी आपको इस चैनल पे हमेशा देखने को मिलती है और आने वाले हम समय में हमेशा आप लोगों को देखने को मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारे पास एक एंकर का MCB DP है और एक एलएनटी का MCB DP है। तो आज मैं इस वीडियो में सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताऊंगा और सही तरीका बताऊंगा कि आप कैसे करेंगे ताकि आपका MCB DP भी ट्रिप करेगा। तो सबसे पहले हम इसमें आपको एंकर का कनेक्शन करके दिखाते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को समझाऊंगा आपको किस तरीके से करना है और कैसे पहचानना है कि हमें किसी भी ब्रांड के MCB DP का कनेक्शन कैसे करना है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले आप लोगों को ध्यान देना है, ये रेड वायर को हम फेस में चलाने वाले हैं और ब्लैक वायर को हम न्यूट्रल में चलाने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम न्यूट्रल लगा लेते हैं। ये जो आप MCB DP का नीचे वाला जो हिस्सा है, नीचे वाला हिस्सा, इसमें आपको input लगाना है और ऊपर वाले में आपको output लगाना है। ठीक है दोस्तों, और राइट साइड से आपको कभी भी न्यूट्रल लगाना है। तो नीचे में हम input लगा लेते हैं न्यूट्रल, राइट साइड से न्यूट्रल हम लगा लेते हैं और उसको हम टाइट कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, और लेफ्ट साइड से हमें नीचे में फेस input लगा लेना है और इसको डाल करके हम टाइट कर लेंगे। और दोस्तों output में मैं आप लोगों को एक होल्डर और बल्ब लगा करके आप लोगों को जला करके दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, अब इसमें आप लोगों को ध्यान देना है कि जो आप राइट साइड जो आप न्यूट्रल लगाए थे input में, तो output में भी सेम करना है। राइट साइड में हमें न्यूट्रल लगा लेनी है और लेफ्ट साइड में हमें फेस लगा लेनी है, जो output फेस होगा हमारा। ठीक है दोस्तों, तो नॉर्मल है, आप लोग समझ गए होंगे कि नीचे input और ऊपर output, यानी कि जो input आ रहा है, जो हमारा सप्लाई जो आ रहा है, सप्लाई को हमें नीचे लगाना है और output यानी कि घर के लोड को हमें ऊपर लगाना है। ठीक है दोस्तों, अब डिटेल्स में इसके बारे में समझ लेते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, एक लाइन है जो इस तरीके से घूमते हुए जा रहा है। ठीक है दोस्तों, एक लाइन है जो घूमते हुए जा रहा है, एक लाइन है जो सीधा जा रहा है। लेकिन आप इसमें देखेंगे कि दोनों लाइन इसमें घूमते हुए जा रहा है, सीधा इसमें कोई भी लाइन नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसमें एक लाइन है जो घूम रहा है, एक लाइन नहीं है, एक लाइन नहीं घूम रहा है। तो आ गया इसमें यहाँ पे ब्रांड में चेंजिंग आ गया, एंकर में चेंज हो गया और एल में चेंज हो गया। तो ये जो आपको घूमते हुए जो लाइन जा रहा है, इसमें दो लाइन जो दिखाई दे रहा है, एक लेफ्ट साइड है जिसमें घूमते हुए जा रहा है और राइट साइड है जो सीधा जा रहा है। तो जिसमें घूमते हुए जा रहा है उसमें आपको करना है कि फेस लगाना है। उसका मतलब है कि आप अगर MCB को ऑफ करते हैं तो आपका लाइन कट जाएगा, लेकिन ये जो सीधा लाइन जिसमें रहेगा आपका ऑफ करने के बाद भी यहाँ सप्लाई कुछ ना कुछ थोड़ा पहुंचता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत पहुंचता है, जिससे आप लोगों को परेशानी हो सकती है। इसमें होता है इस चीज़ के लिए कि न्यूट्रल आपका अगर पास करता रहे, आप MCB डाउन भी कर देते हैं तो, तो सिंगल वायर अगर आप इन्वर्टर का वायरिंग किए हुए रहते हैं तो उसमें आपको दिक्कत नहीं आता है, आपका इन्वर्टर लाइन बंद नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, इसलिए कुछ कंपनियां देती है, तो आप लोगों को नॉर्मली ध्यान देना है। और यहाँ भी आप देख सकते हैं इसमें एंकर में लिखा हुआ है यहाँ पे लाइन और यहाँ लोड, लेकिन आप यहाँ देखेंगे एल में तो नहीं है। ठीक है, इसमें आप हर तरफ देख लीजिए, इसमें आपको नहीं देखने को मिलेगा। नीचे देख लीजिए, ऊपर देख लीजिए, कहीं भी देखिए आपको नहीं मिलेगा। लेकिन एंकर में आप लोगों को बहुत चीज़ देखने को मिलता है। ठीक है, अब इसमें आपको तो कनेक्शन तो आप लोग समझ गए कि जिसमें ये लाइन घुमा हुआ रहेगा उसमें आपको फेस लगाना है और जिसमें ये सीधा रहेगा उसमें आपको न्यूट्रल लगाना है। ठीक है दोस्तों, और आप एल में जाएंगे तो एल में आप किसी में भी न्यूट्रल लगा सकते हैं, राइट भी न्यूट्रल लगा सकते हैं, लेफ्ट भी न्यूट्रल लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो जेन्युइन तरीका है, लेफ्ट साइड ही आपको फेस लगाना है और राइट साइड न्यूट्रल लगाना है, input में भी आउटपुट में भी, और नीचे से ही input देना है, ऊपर से आउटपुट देना है। दोस्तों अगर इस प्रकार से आप कनेक्शन करते हैं तो आपका भी sort circuit पे MCB Trip करेगा। अगर इस प्रकार से नहीं करते हैं, अगर दायां तरफ फेस दे देते हैं, बायां तरफ न्यूट्रल दे देते हैं, तो आपका फिर MCB Trip नहीं करेगा, वो MCB लगाने का कोई मतलब ही नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसी प्रकार से आपको MCB DP का कनेक्शन करना है। आप किसी भी ब्रांड में आप चले जाएंगे, ठीक है दोस्तों, किसी भी ब्रांड में जाएंगे, या तो इस प्रकार का मिलेगा या तो इस प्रकार का मिलेगा, या तो दोनों में इस प्रकार का ही मिलेगा कि आपको अल्टरनेटिव रहेगा, या एक रहेगा अल्टरनेटिव, एक रहेगा सीधा सीधा। तो आप लोगों को इसी प्रकार से करना है। अगर सीधा जिसमें भी रहे उसमें आपको न्यूट्रल डालना है, आप लोगों को ये बात ध्यान में रख लेना है, और नीचे तरफ input डालना है, ऊपर तरफ आउटपुट डालना है। ठीक है दोस्तों, आप लोग समझ गए होंगे। अब हम इसमें आप लोगों को बल्ब लगा करके और इसमें सप्लाई दे करके चेक करवा देते हैं। दोस्तों ये बोर्ड से हमने सप्लाई ले लिया है और यहाँ देख सकते हैं ये हमारा ऑन हो चुका है। इसको अगर हम ऑफ करते हैं तो ऑफ हो जा रहा है, फिर ऑन करते हैं तो ऑन हो जा रहा है। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल इसी प्रकार से इसका कनेक्शन करना है आप लोगों को।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो से आप लोगों को अच्छी तरह से स्टेप बाय स्टेप क्लियर समझ में आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो से रिलेटेड किसी भी तरीके का क्वेश्चन या सुझाव है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इलेक्ट्रिक से जुड़ी हर तरीके की वीडियो और जानकारी आपको इस चैनल पे हमेशा देखने को मिलती है और आने वाले समय में आपको इस चैनल पे नई नई तरीके की वीडियो देखने को हमेशा मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय।